हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो में Shashi with biology siksha में। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को हैबिट एंड हैबिटाट से में बचे हुए जो पार्ट हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल स्टडी करवाएंगे। तो यहाँ पर Balanoglossus का आप यहाँ पर बरो के बारे में डिटेल स्टडी करेंगे कि उसका हाउस कैसा होता है, उसका, अ, वो घर कैसे अपना बनाते हैं और कहाँ पर बनाते हैं, जैसे कि सैंड में बनाते हैं, और इनका जो हाउस होता है वो किस तरीके से प्रोटेक्शन होता है, किस तरीके प्रोटेक्टिव होता है, और जब ये अपने बिलों में रहते हैं तो किस तरीके से अपनी बॉडी को ये प्रोटेक्ट किए हुए रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में आप बने रहिएगा अंत तक, अंत तक आपको यहाँ पर डिटेल स्टडी हम करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको हम हैबिट एंड हैबिटाट में ही आपका हम क्या बताएंगे, यहाँ पर तीन चीज़ें आपको पढ़नी है हैबिट एंड हैबिटाट में। तो वो कौन-कौन सी यहाँ पर आपको चीज़ें पढ़नी है, यहाँ पर पहला पॉइंट हो जाएगा बरो, ठीक है। दूसरा आपको क्या पढ़ना है यहाँ पे, protective device, protective device. And third point आपको क्या पढ़ने हैं यहाँ पर, मूवमेंट्स, ठीक है। क्या पढ़ने हैं आपको, मूवमेंट्स, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़नी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी है इसके बारे में एक एक करके सबसे पहले बरो के बारे में जानते हैं, फिर इसके बाद प्रोटेक्टिव डिवाइस के बारे में जानते हैं, इसके, इसके बाद फिर, अ, मूवमेंट के बारे में यहाँ पर हम डिटेल स्टडी करते हैं, ठीक है। तो चलिए एक एक करके यहाँ पर हम समझते हैं। अब यहाँ पर आप जो है इसके बरोज को आसानी से देख पा रहे हैं। ये इसका बरो है जो कि यहाँ पर ये सैंड में इसने बना रखा है, ठीक है। ये बालू में बना रखा है, ये पूरा आपका सैंड है, ठीक है। ये सैंड के अंदर है, इस तरीके से इस, इस ये जो है इसका यहाँ पर ये पोर्शन बना हुआ है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एक दो एंटीरियर यहाँ पर ओपनिंग होंगे, ये एक एंटीरियर ये है, एक एंटीरियर ओपनिंग यहाँ पर है, ठीक है। और ये आपका यहाँ पर ये पोस्टीरियर ओपनिंग है या पोस्टीरियर रीजन है, जहाँ पर इसका पोस्टीरियर भाग होगा, अ, Balanoglossus का इस बरोज में, ठीक है। बरोज की अगर बात करें तो इसकी जो गहराई होती है ये 50 टू 70 सेंटीमीटर होता है, डीप होता है, यहाँ पर 50 टू 70 सेंटीमीटर गहरा होता है। अगर चौड़ाई की अगर बात करें एक एक करके तो यहाँ पर 10 टू 30 सेंटीमीटर होता है, ठीक है।
तो यहाँ पर 50 टू 70 सेंटीमीटर गहरे ये बालू में यानी सैंडी एरिया में ये अपने बिलों को बनाते हैं, ठीक है। इसके पहले भी हमने आपको बताया है कि जो Balanoglossus होता है ये बरोइंग एनिमल होता है, मेराइन एनिमल होता है, नहीं कि मेराइन में ये ज़्यादा रहना पसंद करता है, या ये मेराइन एनिमल ही होते हैं, मेराइन में ज़्यादा इनको देखने को मिल सकता है, ठीक है। वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन होता है, यानी जहाँ पर मेराइन एरिया होगा वहाँ इनको आप आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इसके बरों की, तो ये तो 50 टू 70 सेंटीमीटर गहरा होता है। अब यहाँ पर इसके रीजन की अगर बात करें तो यहाँ पर एक आपका funnel opening for anterior end है। यहाँ पर, यहाँ पर ये जो आपका एंटीरियर एंड होगा, जो ओपन होगा यहाँ पर, जहाँ पर इसका एंटीरियर पोर्शन होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Balanoglossus है, यहाँ पर इस बरोज में ये आ, इस बिल में ये रह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये फनल जो ओपनिंग है ये एंटीरियर एंड के लिए है, और ये जो है आपका यहाँ पर एक हेल्पर एंटीरियर ओपनिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका Balanoglossus का ये एंटीरियर रीजन यहाँ पर ये ओपन होगा, यहाँ पर इस ये अपने एंटीरियर रीजन को बाहर निकाले रखते हैं, जिससे ये आसपास जो इसके फूड मटेरियल है उसको ये आसानी से कैप्चर कर सके, उसको ये आसानी से एंटीरियर रीजन के माध्यम से अपने बिल से जब इनका एंटीरियर रीजन इनके बरो से जब बाहर निकला हुआ होगा तो ये आसानी से जो फूड है, इनके जो भोजन है, उनको ये उनका सर्च कर पा कर पाएंगे, उनको खोज पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दो ओपनिंग है एंटीरियर के, एक एसेसरी एंटीरियर ओपनिंग है, दूसरा है आपका फनल शेप्ड। अच्छा, जो ओपनिंग है यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये जो ओपन एरिया है ये आपका फनल शेप्ड का होगा, इस बात को आप यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। पोस्टीरियर रीजन की अगर बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये स्पाइरली कॉइल्ड है, स्पाइरल सर्कुलर फॉर्म में इस तरीके से होता है, जहाँ पर इसका पोस्टीरियर रीजन होगा, और जहाँ पर इसका पोस्टीरियर रीजन में जो इसका एनस है वो यहाँ पर जो पोस्टीरियर रीजन है यहाँ पर इसका एनस पार्ट होगा, और एनस पार्ट से इसी स्पाइरल वाले रीजन में ही, इसी स्पाइरली जो कॉइल्ड यहाँ पर रीजन है, यहाँ पर अपनी फीकल मैटर को ये कलेक्ट करते हैं या फीकल मैटर को यहाँ पर एक्सक्रीट करते हैं पोस्टीरियर रीजन में, ठीक है। तो ये पोस्टीरियर रीजन यहाँ पर सर्कुलर होता है, यानी कि स्पाइरली कॉइल्ड होता है, और स्पाइरली कॉइल्ड होने का क्या कारण है कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा स्पेसेस इसको मिल पाएंगे और ये अपने फीकल मैटर को यहाँ पर एक्सक्रीट कर पाएंगे, निकाल पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं।
ये मेन यू ऑफ बरो, ठीक है, मेन यू ऑफ बरो, यानी कि इस बिल का यहाँ पर ये टर्न हो रहा है, यू शेप्ड में इसका टर्निंग हो रहा है, तो इसलिए इसको यहाँ पर क्या कहा गया, main U of burrow. बलो, बरो का जो है यहाँ पर यू शेप्ड का यहाँ पर टर्न हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बरो की, तो ये बरो यहाँ पर आप अच्छे से समझ गए होंगे कि दो ओपनिंग है यहाँ पर। ओपनिंग कौन कौन सी, यहाँ पर एक फनल शेप्ड ओपनिंग है एंटीरियर रीजन का, दो ओपनिंग यहाँ पर, एक एसेसरी एंटीरियर ओपनिंग है। बिल कहाँ अपना बनाते हैं, ये सैंड में बनाते हैं, अपने बरोज को सैंड में बनाते हैं अंदर की तरफ, और इस तरीके से ये अपने बिलों में ट्विस्टेड फॉर्म में रहते हैं। और इनका जो एंटीरियर और पोस्टीरियर रीजन है, ठीक है, याद रखेंगे यहाँ पर एंटीरियर जो और पोस्टीरियर है, ये यहाँ पर पोस्टीरियर रीजन है, मतलब कि यहाँ पर एनस वाला रीजन है, इसका पोस्टीरियर रीजन हो जाएगा, जहाँ पर इसका हेड रीजन है वो क्या हो जाएगा, इसका एंटीरियर रीजन हो जाएगा। तो ये ट्विस्टेड फॉर्म में तो होते हैं, अपने बिलो में रहते हैं ट्विस्टेड फॉर्म में, लेकिन इनका जो एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन है दोनों ही स्ट्रेट होता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस तरीके से ये इस यहाँ पर ये पोस्टीरियर रीजन है, यहाँ से यहाँ तक की अगर बात करें तो ये आपका यहाँ पर स्ट्रेट मोड में होगा, ठीक है। और सीधा सा बात, इसके बाद फिर यहाँ पर ये यू टर्न लेगा, इस तरीके से ये ट्विस्टेड हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा सा मुड़ जाएगा, और इसके बाद जो इसका पोस्ट इंटीरियर रीजन है ये पोस्टीरियर रीजन हो जाएगा, तो यहाँ पर पोस्टीरियर रीजन आपका स्ट्रेट हो गया। फिर इसके बाद यू टर्न लिया, इस, इस तरीके से मुड़ा हुआ है। इसके बाद फिर यहाँ पर आगे की तरफ ये, ये इसका, इसका ये एंटीरियर रीजन हो जाएगा, जहाँ पर इसका हेड, हेड या फिर प्रोबोसिस रीजन होगा बाहर की तरफ, ठीक है, जहाँ से ये इसका ओपन होगा, अपने प्रोबोसिस को ये बाहर की तरफ ओपनिंग करेगा, एंटीरियर रीजन को ओपन करेगा। तो यहाँ पर भी आप यहाँ से इस रीजन से यहाँ, ये भी आपका एंटीरियर रीजन भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर स्ट्रेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहते तो है अपने बिलों में ट्विस्टेड फॉर्म में, लेकिन इनका जो एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन होता है वो आपका स्ट्रेट होता है। इस बात को यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं यहाँ पर फनल शेप्ड, यहाँ पर दो एंटीरियर ओपनिंग है, एक आपका फनल शेप्ड का ओपनिंग है, एंटीरियर ओपनिंग है, दूसरा भी आपका फनल शेप्ड ही रहेगा, लेकिन उसे हम एसेसरी एंटीरियर ओपनिंग कहेंगे या हेल्पर बोलेंगे उसको ओपनिंग। इसके बाद फिर हम बात करते हैं यहाँ पर ये स्पाइरली शेप में आपका पोस्टीरियर रीजन होगा और स्पाइरल स्ट्रक्चर बनाएंगे अपने बरोज का, जिसमें इसका पोस्टीरियर रीजन शिफ्ट होगा और इसी स्पाइरली रीजन में ये अपने फीकल मैटर को एक्सक्रीट करते हैं और यहाँ पर पोस्टीरियर रीजन में इसका क्या होगा, एनस होगा, ठीक है। और गहराई कितनी होती है इसका, 50 टू 70 सेंटीमीटर गहरा होता है इसका बरो और 10 टू 30 मीटर इसका चौड़ा होता है, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं तो ये जब अपने बिलों में रहते हैं तो ये ट्विस्टेड फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। लेकिन इसका जो एंटीरियर रीजन और जो पोस्टीरियर रीजन होता है वो स्ट्रेट होता है। आप यहाँ से यहाँ तक देख सकते हैं कि ये आपका यू शेप्ड यहाँ पर यू टर्न लेगा तो यहाँ पर ये ट्विस्टेड होगा, यानी कि थोड़ा सा मुड़ा हुआ होगा। लेकिन इसका पोस्टीरियर रीजन और एंटीरियर रीजन कैसा होगा यहाँ पे, वो स्ट्रेट होगा, ठीक है। और अपने बरोज को कहाँ बनाते हैं यहाँ पर, अपने बिलों में बनाते हैं, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं तो यह आई होप आप लोग को ये बरोज समझ में आ गया होगा बहुत आसानी से, बहुत कुछ टफ नहीं है यहाँ पर, ध्यान से याद रखेंगे इसको, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर सेकंड नंबर हमने बताया कि पहला तो आपका बरो हो गया, ये आपका सेकंड नंबर है प्रोटेक्टिव डिवाइस, ठीक है। प्रोटेक्टिव डिवाइस में होता क्या है कि ये आ, इनके बरोज में आ, अपने प्रोटेक्शन के लिए कुछ म्यूकस सिक्रेट करते हैं और ये म्यूकस जो है अपनी स्किन से सिक्रेट करते हैं। किससे? स्किन से सिक्रेट करते हैं। स्किन में जो है इनके कुछ म्यूकस ग्लैंड होते हैं, ठीक है, जिससे ये क्या सिक्रेट करते हैं, कुछ म्यूकस सब्सटेंस यहाँ पर ये सिक्रेट करते हैं, ठीक है। म्यूकस सब्सटेंस ये कुछ सेक्रेट करते हैं जिससे ये इनका जो ट्यूब है, ट्यूब कहने का मतलब क्या है, इनका जो बिल है, इनका जो बरोज है वो कोलैप्स ना कर पाए। कोलैप्स करने का मतलब वो धंसे ना, या उनका जो उसने अपने बरोज को बनाया है वो बिगड़े ना, ठीक है, वो एक ही शेप में बना रहे। तो इसके लिए ये अपने स्किन से, स्किन में ऊपर से जो म्यूकस ग्लैंड है उसे कुछ म्यूकस सेक्रेट करते हैं। और म्यूकस सेक्रेट करने से क्या होगा, ये इनका जो बरोज का जो शेप है, वो जो आकार है वो एक प्रॉपर शेप में बना रहे, ठीक है। और इसके साथ ही साथ है यहाँ पर जो सैंड है वो भी जो है पूरी तरीके से एक शेप में बना रहे और इनके जो बरोज है वो कभी भी उसमें सैंड पार्टिकल्स जो है बार बार गिरे ना और इनके जो बिल है वो बिगड़े ना, ठीक है। इसके लिए ये म्यूकस सेक्रेट करते हैं अपने बिलों में। और जो म्यूकस जो इनके बरोज की वाल्स हैं, दीवार है, उसमें म्यूकस को ये लगा देते हैं, म्यूकस को सेक्रेट कर देते हैं, जिससे इनकी बरोज एज अ प्रॉपर ढंग से वो बना रहता है। और इसके साथ ही यहाँ पर कुछ ये अपने बरोज को बनाने के, बचाने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्टिव डिवाइस क्योंकि पढ़ रहे हैं आप लोग, तो अपने बरोज को प्रोटेक्ट करने के लिए या अपना खुद का भी ये प्रोटेक्शन करने के लिए कुछ ये आ, आ, कुछ स्मेल करता हुआ, कुछ आयोडोफॉर्म लाइक सेक्रीट जो है कुछ केमिकल सेक्रेट करते हैं, ठीक है। आयोडोफॉर्म लाइक जो है कुछ सेक्रेशन करते हैं, केमिकल का सेक्रेशन करते हैं।
जिससे कि ये अपने डिवाइस का, डिवाइस कहने का मतलब अपने बरोज का ये प्रोटेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक केमिकल सेक्रेट करते हैं जिसे हम आयोडोफॉर्म बोलेंगे, या जो है यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर नाम लिख देते हैं, यहाँ पर आप लोग समझ लेंगे। उसका जो स्मेलिंग होता है, कुछ यहाँ पर स्मेल टाइप का कुछ ये सेक्रेट करते हैं, जिसे हम फाउल स्मेलिंग कहते हैं। Foul smelling iodoform like secretion बोलते हैं, ठीक है। फाउल, फाउल स्मेलिंग लाइक या स्मेलिंग आयोडोफॉर्म लाइक सेक्रेशन ये यहाँ पर सेक्रेट करते हैं या सेक्रेशन करते हैं, जिससे ये अपने डिवाइस का, अपने बरोज का ये क्या कर सकते हैं, आसानी से ये अपना प्रोटेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। सब साइज ऑफ प्रोटेक्टिव डिवाइस, जो कि ये इनके प्रोटेक्टिव डिवाइस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर याद रखेंगे। अगला है इनका मूवमेंट। ये मूवमेंट कैसे करते हैं, यहाँ पर इसके बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। मूवमेंट को देखा एक साइंटिस्ट ने, एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था नाइट जोन्स, ठीक है। क्या नाम था उनका? नाइट जोन्स। 1952 में, उन्नीस सौ बावन में नाइट जोन्स नामक एक साइंटिस्ट ने इसके मूवमेंट को देखा और उसकी स्टडी किया और उन्होंने ये देखा, ये बताया कि जो Balanoglossus है, जब ये अपने बरोज में, अपने बिलों में जब ये मूवमेंट करता है तो ये कैसे करता है। तो उन्होंने बताया कि इसके बॉडी पर, पूरी बॉडी पर सीलिया प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? सीलिया प्रेजेंट होते हैं और इसी सीलिया के सहायता से, हेल्प से ये अपने बरोज में मूवमेंट करते हैं, ठीक है, अपने बरोज में मूवमेंट करते हैं। और एक चीज़ और भी उन्होंने देखा कि इनका जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन है, इनकी बॉडी में जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन है उसकी भी मदद से ये अपने बरोज में क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एक्सपो, एक्सपोनेंशन, एक्सपेंशन ऑफ प्रोबोसिस और मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन और प्रोबोसिस के एक्सपेंशंस की मदद से ये अपने बरोज में क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं आसानी से। तो उन्होंने बताया, नाइट जोन्स से उन्नीस जोन्स ने 1952 में ये बताया कि इनकी बॉडी पर, पूरी बॉडी पर सीलिया प्रेजेंट होते हैं और इनका जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन है और साथ ही साथ जो इनका प्रोबोसिस है उसके एक्सपेंशन से की मदद से ये अपने बरोज में, अपने बिलों में फॉरवर्ड डायरेक्शन में या मूवमेंट करते हैं, अपने बिलोज, बिल, बिलों में या अपने बरोज में मूवमेंट करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर मूवमेंट किन की मदद से होगा? सीलिया, प्रोबोसिस और इनकी मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के माध्यम से, इनकी सहायता से ये अपने बिलों में मूवमेंट कर पाते हैं, ठीक है। चलिए अब हम एक एक करके यहाँ पर थोड़ा सा रीडिंग कर लेते हैं। सारी हेडिंग्स आप पढ़ चुके हैं इसके बरोज के बारे में, क्योंकि डिटेल स्टडी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके हैबिट एंड हैबिटाट का। तो अब हम चलते हैं, थोड़ा सा रीडिंग कर लेते हैं इसकी एक एक करके फिर से, ठीक है, जिससे आपको अगर नोट्स जो है लिखना है या नोट्स बनाना है तो आप नोट्स इसको आसानी से स्क्रीनशॉट लेकर के आसानी से इसको आप बना पाएंगे, ठीक है। जो बच्चे नए हैं इस चैनल पर, उस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे, ठीक है। चलिए आइए हम देख लेते हैं एक एक हेडिंग को, ठीक है। पहले बरोज के बारे में देख लेते हैं। बरोज के बारे में आप लोग अच्छे से उसके फिगर को आप समझ पाए होंगे, ठीक है। इसके साथ ही प्रोटेक्टिव डिवाइस हो जाएगा। इसके बाद देन आपका लास्ट में मूवमेंट। चलिए अब रीडिंग कर लेते हैं, देखते हैं। ये है आपका बरो, ठीक है। ये यहाँ पर Balanoglossus का ये बरोज है जो कि उसने सैंड में बना रखा है, ठीक है। ये आपका सैंड है। यहाँ पर जितने पार्टिकल्स आपको छोटे-छोटे जितनी भी चीज़ें दिखाई दे रही हैं यहाँ पर, ये पूरा एरिया आपका सैंड है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमने बताया कि दो यहाँ पर एंटीरियर ओपनिंग होती है, एक आपका यहाँ पर ये हो गया, एक यहाँ पर ये हो गया। तो funnel opening for anterior end, ये एंटीरियर एंड के लिए यहाँ पर एक ओपनिंग है, एक ही साथ ही साथ यहाँ पर एक एसेसरी ओपनिंग है, यहाँ पर साथ ही साथ एक हेल्पर ओपनिंग भी यहाँ पर एक लगा हुआ है। इस तरीके से अपनी बरोज को ये बनाते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ये पोस्टीरियर रीजन है, जहाँ पर ये, ये, ये अपना जो है यहाँ पर इसका ये एनस पार्ट लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर इसका ये एनस पार्ट लगा हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर ये स्पायरली शेप में अपने पोस्टीरियर रीजन को बनाते हैं, अपने बरोज को बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे यहाँ पर इनके जो एनस पार्ट है, ये एनस पार्ट इसी के अंदर है, ठीक है। और ये स्पाइरली शेप में ये अपनी इनके इनका ये क्या है, बरोज है, ठीक है। जहाँ पर ये अपने फीकल मैटर को क्या करते हैं, एक्सक्रीट करते हैं। ये देखिए अब बाहर की तरफ यहाँ पर। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, ये देखिए सैंड हो गया, ये आपको पहले ही बताया, जितने भी आपको पोर्शन यहाँ पर पार्टिकल्स के रूप में दिख रहे हैं ये सभी आपके सैंड हैं, ठीक है। ये देखिए इस बिल में कौन रह रहा है, आप देख रहे हैं ट्विस्टेड फॉर्म में यहाँ पर आपका Balanoglossus इन बरोज, बरोज में यहाँ पर कौन है, यहाँ पर Balanoglossus है। ये देखिए ये आपका यू टर्न हो रहा है यहाँ पर, जिससे हम मेन यू ऑफ बरो बोलेंगे, ठीक है। फिगर में भी हमने यही चीज़ आपको बताया। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका पोस्टीरियर रीजन है, ये देखिए Balanoglossus का यहाँ पर ये पूरा पोर्शन दिखाया गया है, ठीक है। जहाँ पर इसका ये पोस्टीरियर रीजन है, ये कौन सा रीजन हो जाएगा आपका, पोस्टीरियर रीजन हो जाएगा।
ठीक है, और यहाँ पर ये, ये कौन सा रीजन आपका एंटीरियर रीजन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर आप इसके बरोज को ध्यान से समझ पाए होंगे। ठीक है, जिनको स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, चलिए रीडिंग कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये Balanoglossus clavigerus is tubicolous living in U shaped burrows. आपने ये उसका शेप, बरोज का शेप आपने देखा यू शेप का है। Excavated in the sandy bottom, जो कि कहाँ पर होता है, कहाँ पर अपने बिलों को बनाते हैं, अपने बरोज को कहाँ पर बनाते हैं, सैंड, सैंड के बॉटम पर, बॉटम वाले हिस्से में ये बनाते हैं। ठीक है, the burrows has two vertical limbs. ठीक है, burrows has two vertical limbs 50 to 70 centimetre deep and the two opening, और इसमें दो ओपनिंग होते हैं, जैसे कि हमने एक बताया funnel opening for anterior end और दूसरा आप ओपनिंग कौन सा है यहाँ पर एसेसरी एंटीरियर ओपनिंग। ठीक है, तो ten to, ten to thirty centimetre apart. The burrows are open at both end. Burrows जो है दो भाग, दो जगहों पर ओपन होता है and the spiral coils of faeces like the casting, और जो इसका जो लास्ट पोर्शन होता है वो आपका स्पायरली होता है, इनका जो पोस्टीरियर रीजन होता है, पिछला वाला हिस्सा होता है, तो ये स्पायरली कॉइल्स होता है, लाइक जैसे फीसेस लाइक जैसे होते हैं। Casting of the earthworms may be seen at the posterior opening which is rounded and hidden below the spirally coiled faeces. ठीक है, तो ये फीसेस जैसे कि अर्थवर्म का यहाँ पर एग्जांपल दिया गया, जैसे कि अर्थवर्म जो है फीसेस को, फीकल मटेरियल को बाहर निकालते हैं और ये एक स्पाइरल का शेप बन जाता है, उसी तरीके से इनका जो लास्ट पोर्शन होता है, यानी कि पोस्टीरियर रीजन होता है, एनएस वाले जो पोर्शन होता है, उस तरीके से ये अपने लास्ट वाले पोर्शन को बना लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं the anterior, anterior opening of the burrow is funnel shaped. जो इसका एंटीरियर ओपनिंग होता है वो किस शेप में होता है, फनल शेप्ड का होता है। In its burrows Balanoglossus lies, इस बरो में Balanoglossus रहता है इन ए ट्विस्टेड कंडीशन, किस कंडीशन में, ट्विस्टेड कंडीशन में रहता है। But its anterior and posterior extremities are straight, लेकिन इसका जो एंटीरियर और पोस्टीरियर एक्सट्रीमाइट्स होते हैं, जो एंटीरियर और पोस्टीरियर रीजन होते हैं Balanoglossus का, वो आपका स्ट्रेट होता है, सीधा होता है। लेकिन इसका जो आधा हिस्सा होता है, बीच का हिस्सा होता है, वो जब यू टर्न होता है, जहाँ पर यू शेप बनता है, वहाँ पर ये ट्विस्टेड हो जाता है। ठीक है, नाइट जोन्स 1952, नाइट जोन्स ने उन्नीस सौ बावन में रिपोर्ट किया that the animal moves in its burrow with help of cilia present all over the body. उन्होंने ये बताया कि इसके बॉडी में प्रेजेंट जो, पूरी बॉडी पर प्रेजेंट जो सीलिया है उसकी मदद से अपनी बरोज में ये क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं, मूव कर पाते हैं। ठीक है, तो मूवमेंट जो है नाइट जोन्स ने बताया कि नाइट जोन्स ने उन्नीस सौ बावन में ये बताया कि इनकी बॉडी पर, पूरी बॉडी पर जो प्रेजेंट सीलिया है उसकी मदद से ये क्या कर पाते हैं, अपने बरोज में जो है मूवमेंट कर पाते हैं। अगला उन्होंने क्या कहा कि muscular contraction and expansion of the proboscis helps in burrowing. ठीक है, जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन है और मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के साथ साथ expansion of proboscis helps in burrowing. तो अपने बिलों को बनाने में या बिलों में मूवमेंट करने में मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के माध्यम से और प्रोबोसिस के एक्सपेंशन की मदद से ये अपने बिल को बना पाते हैं और अपने बिलों में ये मूवमेंट कर पाते हैं। After the tide recedes the animal protrudes its proboscis out of the burrow. इसके बाद जो बना लेते हैं तो ये अपने बरो से प्रोबोसिस रीजन को आउट कर लेते हैं, बाहर कर लेते हैं to explores the surrounding of for food, surrounding for surroundings for food. तो ये अपने प्रोबोसिस रीजन को अपने बिल से आ, बाहर की तरफ निकाल लेते हैं, बाहर की तरफ ये ओपन वाले एरिया की तरफ ये किए रखते हैं, जिससे इसके चारों ओर या इसके आसपास कोई अगर फूड है, कोई फूड सोर्स है, तो उसका ये सेंस करके या उसको ये पहचान करके, उसका सेंसिंग अपने सेंस पावर से जो है ये अपना जान करके उस फूड मटेरियल को ये जा करके उसको कैप्चर कर सके, पा सके, उसको ले सके। ठीक है, तो अपने प्रोबोसिस रीजन को ये अपने बरोज से बाहर कर लेते हैं, आउट कर लेते हैं अपने बिलों से and explores the surroundings for food. Explores कहने का मतलब ये कैप्चर करना, यानी कि उसको खोज करना जिसको बोलते हैं। एक्सप्लोर कहने का मतलब खोज करना, खोज कर पाते हैं, समझ या फूड सोर्स को ये जान पाते हैं। ठीक है, तो अगर ये प्रोबोसिस रीजन को बिलों से बाहर किए रखते हैं तो ये अपने फूड को आसानी से जान पाते हैं कि यहाँ पर कोई फूड सोर्स है, तो ये अपने बिलों से बाहर जा कर के उस फूड को कैप्चर कर पाते हैं। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर प्रोटेक्टिव डिवाइस है यहाँ पर the sandy walls of the tube. ठीक है, sandy walls of the tube, tube का जो सैंडी वॉल है, क्योंकि ये सैंड में ही बना रहे हैं तो सैंडी वॉल ही होगा। ट्यूब कहने का मतलब इनके जो बिल हैं are lined with mucus secreted by the skin. ये किससे बना हुआ होता है, इनके स्किन में प्रेजेंट जो म्यूकस ग्लैंड है उससे जो ये म्यूकस सेक्रेट करते हैं उसी से ये अपने जो सैंडी वाल है उसको ये बनाए रखते हैं। This prevents the collapse of the tube, जो कि protecting the animal from the burial in sand, जो कि सैंड में ये एनिमल है इसको प्रोटेक्ट किए रखता है, किससे, इनके ट्यूब के कोलैप्स होने से प्रोटेक्शन करता है। इसका जो म्यूकस म्यूकसी सब्सटेंस है। The animal also secretes the foul smelling iodoform like secretions secretion which probably serves as a protective device. और इसके साथ ही साथ ये जो है कुछ फाउल स्मेलिंग आयोडोफॉर्म लाइक जो है कुछ केमिकल सेक्रेट करते हैं, जिससे ये अपने इस बिलों में अपनी सुरक्षा कर पाते हैं, अपने बिलों की भी सुरक्षा कर पाते हैं, अपने आप की भी ये सुरक्षा कर पाते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप लोग को ये वीडियो समझ में आ, आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो फिर आप कमेंट सेक्शन में जा कर के आप हमें कमेंट सेक्शन में कुछ, कुछ अपने क्वेश्चंस को दे सकते हैं, हम आपके क्वेश्चन को यहाँ पर बताएंगे, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो जो है सबको भी इस वीडियो के माध्यम से सबके सबकी भी जो है हेल्प मिल सके। और सब्सक्राइब कर लेंगे तो आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।